देश में कोरोना वायरस एक बार फिर पैर पसारते नजर आ रहा है। पिछले 24 घंटों में फिर कोरोना मामलों में इजाफा देखा गया। सामने आए आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटों में 6115 नए मामले सामने आए, जबकि कल ये आंकड़ा 6050 था। इसके बाद शनिवार को एक्टिव केसों की संख्या इकतीस हजार एक सौ चौरानवे हो गई। नए आंकड़ों के बाद देश में कुल मामलों की संख्या चवालीस लाख पिछहत्तर हजार बारह सौ उनसठ हो गई है। वहीं आपको बता दें, कोरोना के ये मामले ऐसे समय में बढ़ रहे हैं जब इसका वेरिएंट XBB.16 तेजी से म्यूटेट हो रहा है और इसका सब टाइप XBB.1.16.1 ने भारत में दस्तक दे दी है। भारत में इस सब टाइप वेरिएंट के अब तक 113 मामले सामने आ चुके हैं। ये वेरिएंट सबसे ज्यादा महाराष्ट्र और गुजरात में एक्टिव बताया जा रहा है। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक कोरोना से पिछले 24 घंटों में 11 लोगों की मौत हुई है। इसी के साथ कुल मौतों की संख्या तिरपन हजार नौ सौ चौवन हो गई है। बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्र सरकार अलर्ट मोड में आ गई है और राज्यों को आदेश दिया है कि वह इमरजेंसी हॉस्पिटलाइज की पहचान करे और टेस्टिंग बढ़ाए। वहीं आपको बता दें, इससे पहले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने राज्यों के साथ अहम बैठक की थी, जिसमें उन्होंने जीनोम टेस्टिंग और हॉस्पिटल में मास्क ड्रिल कराने के आदेश दिए थे। बात करें XBB वेरिएंट की, तो ये एक ओमिक्रॉन सबलाइन है जो ओमिक्रॉन वेरिएंट में सबसे प्रचलित है। पिछले 15 महीनों में भारत में ओमिक्रॉन के 400 नए सब वेरिएंट की पहचान की गई। इनमें से नब्बे फीसदी XBB वेरिएंट हैं। वहीं बात करें कोरोना वैक्सीनेशन की, तो स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अब तक देश में कोरोना वैक्सीन की 220.66 करोड़ डोज दी जा चुकी हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।